अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel ZB Online Services. आज हम बात करने वाले हैं एक AI powered search engine Perplexity की। जी हाँ, Perplexity की हेल्प से आप लोग अपना कोई भी काम जो कि आप सर्च इंजन पर करते हैं यहाँ पर आकर इजीली कर सकते हैं और इसमें आपको एक्यूरेट इंफॉर्मेशन और जो भी डाटा प्रोवाइड किया जाएगा वो बिल्कुल एक्यूरेट होगा। इसकी हेल्प से आप अपने कोई भी काम या रिसर्च वर्क कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर मैंने कंटिन्यू विद Google करके इसको साइन इन किया है। यहाँ पर क्रिएट your account की ऑप्शन आ रही है। यहाँ पे आपने यूज़र नेम सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको ऊपर गाइड कर देंगे ये खुद ही कि किस तरीके का यूज़र नेम होना चाहिए। आपने उस तरीके का देखकर यहाँ पर यूज़र नेम एंटर करना है और फिर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये अकाउंट क्रिएट होने के बाद हम आ गए हैं Perplexity पर, जहाँ पर हम कुछ भी सर्च कर सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे इजी क्वेश्चन हम यहाँ सर्च करके देखते हैं how to make tea, कि ये हमें यहाँ पर क्या रिजल्ट्स शो कराता है। ये इधर Perplexity का एक फ़ायदा यह है कि इसमें हमें जो भी रिज़ल्ट प्रोवाइड किया जाएगा उसका सोर्स यानी कि रेफरेंस के वो आर्टिकल हो या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन है वो कहाँ से ली गई है और उससे रिलेटेड के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी। इसी के साथ साथ यहाँ पर हमें इमेजेस भी मिल जाएंगी। अब जैसे ये देखें यहाँ पर ये सोर्सेज हैं कि कहाँ कहाँ से ये वाला डाटा जो है वो आपको दिखाया जा रहा है। अब मैं यहाँ पर एक और चीज़ सर्च करके देखती हूँ, एक कोड को क्रिएट करके देखते हैं हम <clears throat> कि यहाँ वेब कैलकुलेटर के लिए कोड क्रिएट करते हैं और देखते हैं कि ये कोड वर्क करता है या नहीं। और यहाँ पर हमारे पास वेब कैलकुलेटर के लिए एक कोड क्रिएट हो चुका है। अब हम चेक करेंगे, यहाँ पर बता रहे हैं कि ये एक सिंपल कैलकुलेटर के लिए एक कोड क्रिएट हुआ है। इसको कॉपी करके यहाँ पर मैं देखूंगी कि ये कोड वर्क कर रहा है या नहीं। कोड को यहाँ पर पेस्ट कर लिया और ये देखें ये कोड एक सिंपल कैलकुलेटर के लिए हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। देख लेते हैं कि इससे ये फंक्शंस परफॉर्म होते हैं या नहीं। तो यहाँ पर मैंने वन प्लस सिक्स और यहाँ इक्वल सेलेक्ट कर लूँगी और ये हमारे पास सेवन रिजल्ट आ गया है जो कि एक्यूरेट है। इसी तरीके से सेवन में से फोर माइनस करके देखते हैं तो ये देखें ये भी ठीक इंफॉर्मेशन दिखा रहा है हमें। यहाँ पर नाइन मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं तो ये देखें जितने भी फंक्शंस यहाँ पर एक कैलकुलेटर सिंपल कैलकुलेटर पे परफॉर्म हो सकते हैं वो सब इस कोड की हेल्प से परफॉर्म हो रहे हैं। It means के हम Perplexity से एक्यूरेट कोड भी क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर मैंने एक सर्च किया है बेस्ट गेमिंग लैपटॉप्स 2024।
तो यहाँ पर हमारे पास जो रिज़ल्ट शो हुआ है उसमें सोर्सेज भी आ रहे हैं कि ये इंफॉर्मेशन कहाँ से आपको दिखाई जा रही है और 2024 के लैपटॉप्स की इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर दिखा रहे हैं हमें। इमेजेस के नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास वीडियोस भी दिखाई जा रही हैं 2024 बेस्ट गेमिंग लैपटॉप्स की। उसी के साथ अगर यहाँ जनरेट इमेज करें तो यहाँ पर ये हमारे प्रीमियम प्लान में आएगा, तो ये फीचर के अलावा बाकी सारे फीचर्स यहाँ पर 100% वर्क कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर चैट जीपीटी 3 पर यही वाली इंफॉर्मेशन को लेने के लिए यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप करूँ तो ये हमें क्या कहेंगे कि 2024 के डाटा की एक्सेस जो है वो चैट जीपीटी 3 पर नहीं मिल सकती। ये देखें यहाँ पर जनवरी 2022 तक के डाटा का लास्ट अपडेट है, उसके बाद की अपडेट यहाँ पर नहीं है। हाउएवर यहाँ पर फैक्टर्स बता दिए हैं कि आप 2024 के में लैपटॉप्स को परचेज़ करते वक्त इन इन फैक्टर्स को देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जीपीटी 3 में हमारे पास इमेजेस भी नहीं थी, perplexity हमें ये भी एक फीचर कह लें प्रोवाइड कर रहा है जिसकी मदद से आप अपने कोई भी काम को इजीली कर सकते हैं और अंडरस्टैंड भी कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर सजेस्टेड कीवर्ड्स में देख लेते हैं how to bake the perfect cookie. तो यहाँ पर हमसे पूछ रहे हैं कि आप किस किस्म की कुकी को बेक करना चाहते हैं, यानी कि हमें किस कुकी को बेक करने की कंप्लीट रेसिपी चाहिए, तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद ये देखें हमारे पास कम्प्लीटली यहाँ आ जाएगा कि किस तरीके से आप एक परफेक्ट कुकी बेक कर सकते हैं। उसकी इमेजेस भी आ गई हमारे पास, यहाँ से वीडियोस पर भी हम जा सकते हैं और यहाँ पर सोर्सेज भी प्रोवाइड कर दिए हैं कि किन किन सोर्सेज से ये वाली इंफॉर्मेशन हमारे पास कलेक्ट करके हमें दिखाई जा रही है। तो अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूं तो मुझे ये AI powered search engine बहुत ही अच्छा लगा है, क्योंकि इसमें अगर हम कोई भी क्वेरी सर्च कर रहे हैं तो उसके सोर्सेज हमें वहाँ पर एक ही जगह पर दिखाए जा रहे हैं। वहीं पर से हम इमेजेस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ से हम उनकी वीडियोस पे, और अगर हम वहाँ पर प्रीमियम प्लान को परचेज़ करें तो यहाँ पर हम इमेजेस को जनरेट भी कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर कोई इमेज अपलोड करके भी उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन या उस पर डिटेल टॉपिक भी सर्च कर सकते हैं। अगेन ये यहाँ पर ये वाला फीचर जो है वो फ्री में नहीं होगा, ये प्रीमियम प्लान के अंदर ही आएगा। इसके अलावा यहाँ पर एक फोकस के ऑप्शन आपको मिलेगी, इस पर क्लिक करके आप स-, आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किससे रिलेटेड कंटेंट चाहिए। तो यहाँ पर मैं ऑल सिलेक्ट कर लूँगी, आप देख लें कि आपको किससे रिलेटेड चाहिए, आप वहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पर रिसर्च वर्क भी कर सकते हैं। ये एक कंप्लीट बिगनर गाइड थी कि आप बीइंग अ बिगिनर आप किस तरीके से perplexity को यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप यहाँ पर और भी कोई भी अपना डिफ़िकल्ट टास्क भी यहाँ पर परफॉर्म कर सकते हैं। अगर यहाँ पर हम अकाउंट्स में जाएं तो ये वाले यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं, ये भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आप चाहें। और हम यहाँ पर और देख लेंगे कि कोई और न्यू चीज़ ऐसी अकाउंट को अगर आपने डिलीट करना है तो ये यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर आपको पहले अपनी प्रीमियम प्लान अगर आपने परचेज़ किया तो आपको पहले उसकी सब्सक्रिप्शन को कैंसिल करना होगा और फिर आप अपने अकाउंट को डिलीट कर दें। साइन आउट यहाँ से कर देंगे सिंपली। लेकिन अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई, एक और बात जो कि इसकी बहुत ही अच्छी है, अगर हम यहाँ पर अकाउंट को साइन इन ना भी करें तो यहाँ पर कुछ भी आप सर्च करके देखें, आपको फिर भी सेम Google की तरह यहाँ इस सर्च इंजन में भी आपको इंफॉर्मेशन दिखाई जाएगी और उसी तरीके से आप उसके साथ इमेजेस और वीडियोस तक भी एक्सेस ले सकते हैं। इसी तरह से और भी बहुत सी लेटेस्ट वीडियोस के लिए मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। I hope आपको वीडियो भी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये AI powered search engine कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।